जोधा अंगुरुबाई इतिहासिक दावा नहीं करता है इसका उदेश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेश पहुचाना नहीं है खबरतार मेरे जीवित रहते मेरे बेटे को नहीं चूश सकते करना नहीं चूश बिल्गाई तुम्हारे कलेजे को ठंडाक। शेहनशा होना तो जाके सेनी को से लड़ो इस तेर अपराद को अनात करके क्या मिल गया तुम्हें एक काम करो मुझे और मेरी संतान दोनों को खतम कर दो माल डालो हमें भी वैसे भी मेरे पती के बिना मैं जीए कर क्या करूँगी बताओ यखीन हम तुम्हें मारेंगे क्योंकि यही है संदेगी की आकिकत है जिस से हम मांपत करते हैं उसे हमसे चीन लिया जाता है परन्तु मेरे पती की जात तुमने लिया है जो तुम्हारा भगवान किसी के मौत परे तो वो जायज है लेकिन जब एक बाश्या एक बाश्या किसी को मौत परे तो वो ना जायज हाँ? audio परन्थु वह भगवान है अगर वो प्रान देते हैं तो वो प्रान ले भी सकते हैं तुम भगवान नहीं हो तुमने तो कितने निर्दोशों को मा रहा है निर्दोश? निर्दोष तो हमारे बच्चे भी थे अपने जांति नवानी पड़ी जो तुमारे भगवान ने हमारे बच्चों की जान ली तो ठीक है तुम अपनी संथान की हट्या का बदला हमें और हमारी संथान को मार कर ले लो मरो हुआ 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 Finn झाल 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 क्यों किया तुमने ये सब क्या मिना तुमने ये सब करके क्यों तुमने हमारी जुन्दगी को तबाह कर दिया क्यों तुमने हम से हमारे हसं और हमारे हसंग को चीं लिए जो तुम पर एदबार करता था उसी के साथ नाइंसाफी की तुमने जिसे तुम पर एमान था पांच वक्त की नमाज अता करता था ज़कात देता था जस्बी रूप में तु हमारे सामने आया तु हमारे सामने सर जुखाया पिर चाहे तुम काना बनके या देवी माँ के रूप में हमारे सामने आए और तुझे जरा भी तर्ष नहीं आया हमसे हमारे बच्चों को छीनते हैं वक। आज तुमने हमें एक जलात बना दिया है तूने हमें एक हेवान बना दिया है मगर इस गलत फाहमी में मत रहना कि सर्फ तू ही लोगों की संदगी ले सकता है जरा के खौर और गौर से देख हमारे इड़्द गिर्द यहां आजारों की तादाद में हमने लोगों की जान ली है हमने इन सब को मारा है आज इन सब लोगों की संदगी की तोर हमारी मुठी में थी जिसे हमने चच्चा अपने हाथों से तोड़ दिया क्या तुम जानते हो कि अभी अभी हम एक औरत से मिले थे उसने हमें उसने हमें कहा कि हम महज जिन्दगी ले सकते कि हम महज लोगों को मार सकते हैं इतनी ताकफ नहीं है हमने कि हम लोगों को जिन्दगी दें लिकर हम तुम्हें बता देना चाहते हैं कि आज आज जो हमें सब लोगों को मारा है अब इसके बाद लाखों ऐसों का जन्म होगा जिनका इसके बाद तुझ पर से विश्वास खतम हो जाएगा आज हुने पता हासल की है लेकिन इन चीटी के बराबर इंसन पर नहीं आज शेहनशाँ जहा के मुहमद अकबर ने खुद तुझ पर पता हासल की है आज हुने हुने दू जहां के शेहनशाँ पर पता हासल की है बस्तिनमेने बज़िकों मार कर तो कुष बाठा, अच आच वह कुष Fati el! Fati el! Fati el! Fati shelter! षी रोपने ज्राब नाहया आप करना करें नदमार। मन कुछ ठीक नहीं लग नहीं जानते हमारे साथ क्या हो रहा है हम खुछ तो होना चाहते हैं लेकिन खुछ हो नहीं बारे ना जाने क्या हो रहा है हमारे साथ भुछ हमारे साथ चुछ हो रहा है नाज क्या हुछ तो हो रहा है कि अपने सब्सक्राइब के सबसे बड़ी चम्ची थी है इसके बाद पे हम भुखश क्यों नहीं है कि शेहिंचा का इकबाल बुलंद हो सूफी शेक सलीम चिष्टी सहब ने आपको याद फर्माया है कि तुम नहीं हमारा पेगाम नहीं दिया कि अब हम खुदा पर अस्त है अब हमारा खुदा पर यकीन नहीं है जी बेशक लेकिन फिर भी चिष्टी सहब पिछले चार मैनों से लगातार आपको याद कर रहे हैं कल फिर से उनका पैगाम आया कि आप परेशान और बेचैन हैं इसलिए आपको उनसे मिलना चाहिए सलीम चिष्टी सहब ने कहलवाया है कि अगर आप उनसे मिलना नहीं चाहते फिर भी एक आखरी बार उनकी गुजारिश कुबूल करें आदाब जोधा पेगम प्रणाम रुकाब पेगम आप हाँ बहुत अर्से बाद खुश खबरी आई थी तो हमने सोचा कि खुद आपको आकर दे दी क्योंकि शेहनशा के वापस लोटने का इंतजार सबसे ज्यादा आप ही को होगा ना तो सोचा ये खबर हम खुद आपको दे दे अब ये मत कहिएगा कि आप नहीं जानती शेहनशा ने मेवाड की जंग में फते हासल कर ली है सुना हमें कुछ निर्दोशों का रक्त भी भाया है उन्होंने कुछ कुछ नहीं बहुत सारे दुश्मनों का खून भाया है जलाल में 30-35 हजार मुगल दुश्मनों को मिठी में मिला दिया है जलाल में जलाल का जलाल फिर से उनकी शम्शीर में वापस हा गया है मुबारक हो आज हम बहुत खुश है जानती है क्यों क्योंकि फिर से हिंदुस्तान जलाल की शम्शीर को सलाम करेगा तेर किस बात की जोधा बेगम जाए तयार हो ये जश्न जो मनाना है बहुत अर्से बात खुश्यों ने मुगल दर्वाजे पर दस्तत चोती है जाए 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 चलते है कई निर्दोशों का रखत बहाने के पश्चा कोई उत्सफ कैसे बना सकता है सुना है जोधा शेहन ने इस पार किसी को नहीं जोड़ा यहां तक की औरतों अब बच्चों को भी नहीं जो सामने आया शेहन चा की फॉश्नों से मार डाला आप ने ठीक ही कहा था जोधा अकाश का लाल रख उसी रक्त के पर चाहे है आखिर जलालुदिन मोहमद ना चाहते होए भी शेख सलीम चिष्टी की दरगापर पहुची गया उसे जानना जो था कि इतनी बड़ी जंग जीतने के बाद भी उसे सुकून क्यों नहीं मिल रहा वालेकुमस्सलाम आईए शेंशाह आज सलाम में वो अदब नहीं मैं इस दुनिया के सबसे बड़े जंग पर फतर हासल कर गया है विस दुनिया को उस खुदा के समने जुकने के ज़रूत नहीं है क्योंकि यह दुनिया अब हमारे समने जुके की वसे लाम में को मैं करना चाहिए अजी मुषान शेह इंशा चलालतिन मुम्मद अकबर कौ हम तुमारा दर्द समझते हैं हमें मालूम है कि तुम्हें कितनी गोटन है महमंगा को और अपनी दोनों उलादों को खोने के बाद कितना दर्द है तुमारे सीने में लेकिन यह दर्द वक्त के साथ गुजर जाएगा अगर एक आम आदमी ये सोचे तो जाइज है लेकिन अगर तुम ये सोच बैठे हो तो तुमारा एक शैनशा का बड़ापन कहा है जलाल तुम तकलीफ में हो हम बहुत खुश हैं, हमें कोई दर्द नहीं है, क्योंकि अब इस तन्या के गाजी हम है, हम शेंच अकपर हैं जलाल, दूसरों को दर्द देकर कभी खुशी नहीं मिलती, अगर मिलती होती, तो तुमारी आँख हैं, तुमारा चहरा, तुमारी जुवन का साथ दे रहा होता अगर सुकून चाहिए, तो दूसरों को दर्द मत दो, बलकि दूसरों के दर्द को समझ के, उन्हें उस दर्द से उबारो हमने सोचा था, कि तुम हसन और हुसेन को खुने के बाद, तुम किसी के अपनों को नहीं खुने दोगे मगर नहीं, तुम तो उस दर्द का मतलबी कुछ और निकाल बैठे, जो अपने और दूसरों के दर्द से सबक लेता है, वही दिलों का शेंशा बनता है बहुत बड़े बादशा हो, लेकिन हमसे छोटे ओमर में बड़े होते देखा है तुम्हें, सही से गलत रास्ते पर जाती हुए भी, वापस सही रास्ते पर आजाओ जलाल, अपने अंदर के शेयतान को अपने उपर हावी मतोंने दो, एक बार दूसरों को दर्द दे कर देख लिया ना, राहत नहीं मिली ना, अपनी ताकत का इस्तेमाल, दूसरों को खुशी दिने में करो इंशालला, सुकून मिलेगा तुम्हें, और वो द्वाएं भी, जिनोंने तुम्हें जलाल से अकबर बनाया था, बद्वा लेकर फिर जलाल मत बन्याना तुम्हें कर दो कि अलाल मत बन्याना हमारा मन बहुत अशान्त हो गया था इसलिए सलिम चिष्टी सहाब ने हमें यहां बुला लिया परन्तु आप यहां हम भी आसुकून के लिए आए हमने हमारी सबसे बड़ी जंग पर फत्या हसल की ही हसारों को माड़ दिया लेकिन तब भी हमारी तब भी इस जंग को जीतने के खुशी हम मैसूस्त नहीं कर पाए हम अमेद कर रहे थे कि फत्या के ख़शी हमारी तनाई को दूर करते की लेकिन नाजा ने ऐसा क्यों नहीं हुआ बाबा ने क्या कहा मजविनिया राय कि जो अनुने कहा क्या उसे है करने से हमें आगरकार सुकून मिलेगा या नहीं क्या हमारा तर्थ ज़सुन हम चाहते हैं उसमें तबदील हो गया नहीं कितना समझाना चाहा आपने हमें कितनी रूपने की कोशिश की हैं आपने लेकिन हमने आपकी एक नहीं सुनी अपने गुस्से के तपिश में आकर हम बस सब को दर्द देने चरह गए क्योंकि हमें दर्द मिला अपने दर्द को मिटाने के लिए हम दुनिया मिटाने चले गए और क्या मिला हमें क्या मिला हमें और दर्द और तुनाई हम सब बहुत बड़ी गलती हो गई है जो था बेगम हमने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया है हमारी वजह से आपको जो पीड़ा हुई उसके लिए हम चुमा चाते हैं क्या बढ़ा हमें